स्वागत है मेरे चैनल Anita Pakshala में। आज हम बनाएँगे समोसा रोल, टेस्टी और क्रंची। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने दो कप मैदा लिया हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन, नमक, तेल डालेंगे। आप घी भी डाल सकते हैं। हाथों से मिलाएँगे, एक चम्मच और तेल डालेंगे और मैदा और तेल को अच्छे से रगड़ रगड़ करके मिला देंगे। देखो आपका आटा ऐसे हो जाएगा, बिल्कुल जुड़ने लगेगा। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा को गूँथ लेंगे। गलती से भी ज़्यादा पानी हो जाएगा तो समोसे खस्ते नहीं बनेंगे, नरम नरम बनेंगे समोसे। आटा हमने अब अच्छे से गूँथ लिया है। अब इसको आधे घंटे के लिए ढक करके रख देंगे। चार मीडियम साइज़ का आलू हमने उबला हुआ लिया है, कद्दूकस कर लेंगे। आलू हमारा कद्दूकस हो गया है। अब हम पैन में एक चम्मच तेल डालेंगे। उसमें डाल दिया हमने दो मिर्च कटी हुई, आलू को हमने डाल दिया। अब मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, आमचूर पाउडर आधा चम्मच और धनिया पाउडर आधा चम्मच। सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक को भी हम अच्छे से मिला लेंगे। कटा हुआ हरा धनिया को हमने डाल दिया। अब डालेंगे हम कॉर्नफ्लोर एक चम्मच। आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। आलू फ्राई हो गया है। देखिए आटा कितने अच्छे से सेट हो गया है। अब हम एक लोई लेंगे, हाथों से गोल करेंगे इसको। अब इसमें हम थोड़ा मैदा लगाएँगे। अब इसकी हम बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। देखिए ऐसे घुमाते हुए हम अच्छे से बड़ी सी रोटी बना लेंगे इसकी। अब इस पर हम लगा देंगे फ्राई किए हुए आलू को। अच्छे से पूरे रोटी में लगाना है। अब हम साइड से पकड़ के मोड़ते हुए रोल बना लेंगे। देखिए रोल बन गया। अब इसमें हम पानी लगा देंगे। पानी लगा करके चिपका देंगे इसको अच्छे से, ताकि फ्राई करते हुए टाइम खुले नहीं। अब हम इसको पीस में काट लेंगे। देखिए हमने तीन पीस कर लिया इसका। ऐसे ही सारा रोल हम बना लेंगे। सारा रोल हमने बना लिया है। अब इसको फ्राई करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब करछी के ऊपर हम डालेंगे और हल्के हल्के फ्राई हो जाएँगे। उसके बाद हम तेल में छोड़ेंगे इसको।
और समोसा को स्लो फ्लेम पे ही हमें तलना है, हाई फ्लेम पे नहीं तलना है, नहीं तो समोसा अंदर से कच्चे रह जाते हैं, ऊपर से जल जाते हैं। अब इसे उलट पलट कर चलाते हुए हम 10 से 12 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। देखिए कलर धीरे धीरे गोल्डन हो रहा है। अब हमारे समोसे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, स्वाद से भरपूर टेस्टी क्रंची समोसा रोल बन करके तैयार है। धन्यवाद।